Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों, इस वीडियो में रिलायंस फ्यूचर को लेकर के एक और अपडेट आ गई है, वो मैं चर्चा करूंगा आप लोगों से। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप दोस्तों चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके bell icon को तुरंत हिट कर लीजिए दोस्तों। उससे क्या होगा कि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहेंगी हर वीडियोस की। और दूसरी रिक्वेस्ट कि अगर आपको या आपके किसी जानने वाले दोस्त को Demat या Trading Account ओपन कराना है, नए हैं, कोई नया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिए भी आपको एक लिंक मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, रिलायंस फ्यूचर को लेकर के जो भी छोटी-मोटी खबर आती है मैं आपसे चर्चा ज़रूर करता हूँ। और मैंने आपको एक कल वीडियो के माध्यम से पोस्ट करके बताया था कि यहाँ पे जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, एसबीआई, पब्लिक सेक्टर बैंक्स में सबसे बड़ा बैंक है। एसबीआई ने एक नोटिस जारी किया था किशोर बियानी को, एक लेटर के माध्यम से जो है इन्होंने क्वेश्चन किया था कि किशोर बियानी जी अकाउंटेबिलिटी दीजिए, यानी आप ये बताइए कि Future Retail लिमिटेड के जो स्टोर्स थे, जो स्टोर्स थे जिनको रिलायंस ने कब्जा कर लिया है, आप उसको रिकवरी करने के लिए या रीगेन करने के लिए क्या कदम उठा रहे हैं, कुछ कर रहे हैं भी हैं कि नहीं कर रहे हैं, और अपने इंटरेस्ट को बचाने के लिए, बैंक के इंटरेस्ट को बचाने के लिए आपने क्या किया है। ये अकाउंटेबिलिटी एसबीआई ने किशोर बियानी और राकेश बियानी से मांगी थी, राइट। इससे इसके अलावा एक बैंक है बैंक ऑफ इंडिया, जो कि सारे बैंक्स को लीड करते हुए insolvency and bankruptcy code IBC के माध्यम से जो है अपने इंटरेस्ट को बचाने की कोशिश में लगा हुआ है। लेकिन इस बीच में बैंकों को एक डर और सता रहा है, और ये डर ऐसा है जिस तरीके से आलोक इंडस्ट्रीज़ के केस में बैंकों को देखना पड़ा था। बैंक्स डरे हुए हैं कि वो दिन ना देखना पड़े, बैंक्स डर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं भगवान से, ऊपर वाले से, कि ऐसा दिन कभी ना आए कि alok Industries Ltd को जिस तरीके से रिलायंस ने एक्वायर किया था उस तरीके से Future Retail को भी ना एक्वायर करने की नौबत आके खड़ी हो जाए। क्योंकि देखिए यहाँ पे एक हेडिंग है, bankers fear Alok Industries redux in Future Group resolution. दोस्तों इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड और जेएम फाइनेंशियल, राइट, एआरसी, दोनों ने मिलकर के alok Industries Ltd को पाँच सौ नहीं पाँच हज़ार पचास करोड़ रुपए में 2018 में इनसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के अंतर्गत इसके रेजोल्यूशन प्लान को तैयार करके खरीद लिया था। यानी एक तरीके से बिल्कुल देसी भाषा में समझिए तो ये है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने और JMC, J, JM financial asset reconstruction company ने मिलके alok Industries Ltd को कूड़े के कबाड़ी वाले घर से खरीद लिया था एकदम सस्ते में। और आप यहाँ पे एक चीज़, आपको ये चीज़ खुद रियलाइज़ होगी, मैं कूड़े वाला टर्म, कूड़ा टर्म क्यों यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि कंपनी, अच्छी खासी कंपनी जब एनसीएलटी के अंदर चली जाती है तो उसकी वैल्यू बिल्कुल उसी तरीके से गिर जाती है जिस तरीके से घर में अगर आपके कोई दोपहिया गाड़ी रखी है और अगर कूड़ेदान में या फिर ऐसी कबाड़ी वाले को अगर आप भेज देंगे तो कबाड़ी वाले से अगर कोई दूसरा बंदा खरीदने जाएगा तो वो कबाड़ी का रेट ही दे के उसे खरीदेगा, राइट। अगर वो आप आप अपने घर से बेचते तो उससे ज़्यादा रेट में वो चीज़ बिक सकती थी। तो यहाँ पे बिल्कुल मुद्दे की बात अगर समझा जाए तो दोनों का जो आ, मतलब है वो एक ही है। आप यहाँ पे एक चीज़ सोच करके ताजुब हो जाएंगे, 29,500 करोड़ रुपया, जिसको परसेंटेज में देखें तो 83% बैंक्स को स्टीप हेयर कट देखना पड़ा था alok Industries Ltd के केस में। मेरी बात समझे, फिर से समझिए, आलोक इंडस्ट्रीज़ के लिमिटेड के केस में बैंक्स को 83% का हेयर कट देखना पड़ा था, यानी 29,500 करोड़ रुपए का लॉस झेलना पड़ा था और पाँच हज़ार पाँच पाँच हज़ार पचास करोड़ रुपया मात्र JM financial, ARC and Reliance Industries के कंसोर्टियम ने मिल के दिया था, मात्र 5050 करोड़ रुपया, और आलोक इंडस्ट्री को खरीद लिया। तो ऐसा कहीं ना हो कि Future group की flagship company Future Retail Limited को 24,713 करोड़ रुपए के के रुपए में खरीदने वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड क्या का जो डील है Future group के साथ मटेरियलाइज नहीं होती है और बैंक ऑफ इंडिया ने कदम ऑलरेडी N C L N C L T में लेके जाने का उठा लिया है, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये 24,713 करोड़ रुपए की डील में बैंकों को भी इसी तरीके से फिर से यहाँ पे झटका लग जाए बड़ा सा। तो ये एक बहुत बड़ा डर बना हुआ है बैंकों के दिलों और दिमाग में, जिसके चलते बैंक्स जो है प्रार्थना कर रहे हैं, ऊपर वाले से प्रार्थना कर रहे हैं कि हे भगवान मुझे वो दिन, हमें वो दिन ना दिखाए जो alok Industries Ltd के केस में देखना पड़ा था। मेरी बात समझ रहे हैं? यानी बैंक्स यहाँ पे एकदम घिरे पड़े हैं चारों तरफ से। एक तो बैंकों को ये ये डर भी सता रहा है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने इनके 800 से 900 कुछ स्टोर्स को Future Retail लिमिटेड के स्टोर्स को ऑक्यूपाई कर लिया था, राइट। तो ये एक डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि एसेट्स को इस तरीके से तो रिलायंस ने सब कुछ छीन लेगा Future Retail से, एक लीज पेमेंट के बहाने से, राइट। तो फिर बैंकों को मिलेगा क्या? बैंकों के हाथ में तो कुछ आएगा नहीं। बैंकों का पहला राइट है कि वो Future Retail लिमिटेड की जो एसेट्स हैं, जो स्टोर्स हैं, उन सभी के ऊपर लेंडर्स का पहला राइट है। लेकिन रिलायंस ने अपनी तरफ से जैसा मूव दिखाया, जैसा कदम उठाया है, उसको लेकर के बैंक्स डरे हुए हैं और इधर डीआरटी और IBC के माध्यम से भी ये कुछ भी करने से डरे हुए हैं, क्योंकि इनको आलोक इंडस्ट्रीज जैसी लिमिटेड का, alok Industries Ltd जैसी सिचुएशन का खौफ बना हुआ है।
मेरी बात समझ रहे तो दोस्तों यहाँ पे बैंक्स एक उम्मीद में थे, बैंकों की एक उम्मीद थी। जानते हैं क्या उम्मीद क्या थी? उम्मीद इस पे थी 24,713 करोड़ रुपए की डील को किसी भी तरीके से हो जाती। अगर ये डील हो जाती तो बैंक्स को उनका पूरा अमाउंट रिकवर हो सकता था और यहाँ पे रिलायंस भी अपना काम ख़त्म कर सकता था। लेकिन Amazon यहाँ पे रास्ते में आकर के रोड़ा बना हुआ है। Amazon किसी भी तरीके से नहीं चाहता है ये डील हो। अच्छा, एक चीज़ और नोटिस करिए, IBC के माध्यम से अगर यहाँ पे प्रोसेस होता है आगे, अगर प्रोसीडिंग होती है तो उस केस में जो बिडर्स बुलाए जाएंगे उसमें रिलायंस के अलावा, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के अलावा Amazon भी पार्टिसिपेट कर सकता है इसी Future Retail लिमिटेड को एक्वायर करने के लिए। ये बात भी आपको नोटिस करनी चाहिए क्योंकि वहाँ पे बिड्स ओपन होंगी तो Amazon भी एक खुला प्लेयर के रूप में सामने आ सकता है, राइट। और ये मत भूलिए कि Amazon अगर आएगा भी उस समय तो आपको Future Retail को ख़रीदने के लिए एनसीएलटी के माध्यम से बहुत बढ़िया रेट दे देगा, ऐसा नहीं है। एनसीएलटी के अंदर से अगर आप कोई चीज़ खरीदेंगे तो वो उसी रेट में बिकेगी जिस रेट में वहाँ से बिक सकती है मैक्सिमम। एनसीएलटी क्या है? एनसीएलटी एक लास्ट स्टेज है जहाँ से किसी भी कंपनी को कूड़े के भाव में खरीदता है कोई भी, राइट। लोवेस्ट बिडर्स यहाँ पे जो है लोग कम से कम लोग बिडिंग करते हैं और उसमें जो सबसे ज़्यादा बिडर होता है, सबसे बड़ा बिडर होता है, वही उसे लेके चला जाता है, राइट। और यहाँ पे हर हाल में रिलायंस को तो जाने नहीं देगा लेके Amazon, अगर एनसीएलटी के माध्यम से Amazon किसी भी हाल में रिलायंस के हाथ में Future Retail लिमिटेड को इस तरीके से नहीं जाने देना चाहेगा, क्योंकि उसको पता है कि इंडियन रिटेल मार्केट के ऊपर रिलायंस की नज़र है और Amazon बिल्कुल भी रिलायंस की इस नज़र को अंधेरे में डालना चाहता है या रिलायंस की इस नज़र को रोकना चाहता है। ये बात आपको अच्छे से पता है। तो ये पूरी डिटेल मैंने आपको अपनी लैंग्वेज में समझाने की शॉर्ट में कोशिश कोशिश करी। देखिए, Future Retail लिमिटेड को यहाँ पे बैंकों को बेसिकली जो है Future Retail लिमिटेड के और रिलायंस की जो डील है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा था और इसी की उम्मीद में वो सबसे ज़्यादा थे और शायद इसीलिए इन्होंने बैंक्स Future Retail को इतने सारे आ, जो है you know Covid related stress जो फ्रेमवर्क रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क लाया गया था आ, कामत कमेटी की तरफ से जिसको प्रपोज किया गया था, उन सभी को फॉलो करते हुए इनको ऑफ़र किए गए थे। लेकिन क्या हुआ एट the end, बस डिले पे डिले, डिले पे डिले चलता रहा, तारीख पे तारीख केसेस चलती रही गई और पता नहीं क्या होगा कब होगा, गॉड नोस। अभी भी आगे जो लीगल फाइटिंग है वो ऑनगोइंग है। Singapore arbitration centres, Delhi high court, supreme court, Bombay high court, NCLT, NCLAT बहुत सारा कुछ। तो जो कुछ जैसे जैसे डेवलपमेंट होएगा मैं आपसे डिस्कस करूंगा। लेकिन एक चीज़ लेटेस्ट में चल रहा है वो ये है कि 21, 22, 23 ये दो तीन दिन जो है इनकी मीटिंग होनी है, 20, 21, 22, 23 में, 20 तो निकल गई खैर। तो इस मीटिंग में, मीटिंग चल रही है, ऑनगोइंग है, मीटिंग स्टार्ट हो चुकी है। शेयर होल्डर्स की मीटिंग होनी है Future Retail लिमिटेड और क्रेडिटर्स की भी मीटिंग होनी है Future group की इन कंपनीज़ के साथ, ताकि रिलायंस के साथ इस डील को कराया जा सके, राइट। तो इसको लेकर के Amazon ने भी चैलेंज करने की कोशिश करी, रोकने की कोशिश करी, धमकाने की कोशिश करी, मेरी बात समझ रहे हैं, लेकिन अमेज Future group ने इससे डरने की कोशिश बिल्कुल नहीं करी। Future group ने सीधा सीधा जवाब दिया कि किसी कि, किसी किसी की हिम्मत नहीं है रोक पाने की, क्योंकि एनसीएलटी की तरफ से डायरेक्टली इनको अपनी शेयर होल्डर्स और क्रेडिटर्स की मीटिंग को कन्वीन कराने के लिए इजाज़त दे दी गई थी। बहरहाल आगे जो जो आउटकम्स होगा, जैसे जैसे खबरें आएंगी मैं आपसे चर्चा करता रहूँगा। आप स्टे ट्यून्ड रहिए, यानी कनेक्टेड रहिए इस चैनल से, और नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन ही पता चलेगी, तभी तो आप देख पाएंगे सबसे पहले। चलिए खैर, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर।